हेलो डियर स्टूडेंट्स, बहुत बहुत स्वागत है आप सभी का आपके अपने YouTube channel Study With Dular में। बच्चों, ये Class 6 का साइंस बुक है और Chapter 5 है ये। इस चैप्टर का नाम है separation of substances. इसका मतलब है कि पदार्थों का पृथक्करण। कई बार हम लोग देखते हैं हमारे पास ऐसे पदार्थ होते हैं जिसमें दो, तीन, चार चीज़ एक साथ मिक्स रहता है, तो इस मिक्स चीज़ को मिक्सचर बोला जाता है। यहाँ पे एक वर्ड दिया हुआ है मिक्सचर। वैसे तो मिक्सचर जो होता है हम लोग दुकान से लेकर खाते हैं, तो वो मिक्सचर, वो भी मिक्सचर इसलिए उसका नाम दिया गया है क्योंकि उसमें कई सारी चीज़ें मिली रहती है, इसीलिए मिक्सचर कहा जाता है। तो मिक्सचर का मतलब होता है मिश्रण। तो ऐसी कई सारी चीज़ें हमारे पास रोज़ाना मौजूद रहता है जिसमें कई सारे तत्व जो है पदार्थ मिले रहते हैं, तो उसे मिश्रण कहा जाता है और उसको हमें किसी आवश्यकता के कारण हमें उसे अलग करना पड़ता है। उसको अलग करने के लिए हम कई विधि अपनाते हैं, तो उसी के बारे में बेसिकली इस चैप्टर में दिया हुआ है। तो आपको समझ लेना है कि एक पदार्थ से दूसरे पदार्थ को कैसे अलग किया जाए, तो इसी के बारे में दिया हुआ है। आइए तो हम लोग इसको पढ़कर देखते हैं। और मैं आपको हर बार बतलाता हूँ कि मैं चैप्टर को ब्रीफली मतलब संक्षिप्त में पढ़ूंगा और आप लोगों को चैप्टर को डीपली पढ़ना है, कई बार पढ़ना है। तो बेसिकली इसमें जो ज़रूरी बातें हैं उन सारी चीज़ों को मैं बतला दूंगा आपको, और फाइनली लास्ट में जो है इसका क्वेश्चन आंसर करवा दूंगा। यहाँ पे देखते हैं, in our daily life there are many instances when we notice a substance being separated from a mixture of materials. कई बार हम लोग देखते हैं लाइफ में ऐसा आवश्यकता पड़ता है कि कुछ चीज़ों को दूसरे पदार्थ से हमको अलग करना पड़ता है। यहाँ पे दिया हुआ है tea leaves are separated from liquid with a strainer while preparing tea. जब हम लोग चाय बनाते हैं, जब हमारे घर में कोई गेस्ट आता है या कोई भी दूसरा व्यक्ति आ जाता है, तो हम लोग क्या करते हैं, अक्सर उसका स्वागत चाय से करते हैं। ये नॉर्मल सी चीज़ है। तो जब हम चाय बनाते हैं तो चाय की जो पत्ती डाला जाता है चाय बनाने में, तो उसको अलग किया जाता है। उसको स्टेनर से मतलब चाय छन्नी जो होती है उससे हम लोग अलग करते हैं। इस तरह से हमको आवश्यकता पड़ता है अलग करने का। चाय छन्नी लगाकर हम लोग चाय पत्ती को अलग कर लेते हैं। Grain is separated from stalks while harvesting. खेती के दौरान हम लोगों को स्टॉक्स मतलब अनाज का जो पौधा होता है उसमें अनाज छोटे-छोटे दाने उसमें चिपके हुए होते हैं और उसको हमें निकालने की आवश्यकता पड़ता है। उसको हम किसी न किसी विधि से निकालते हैं। मिल्क और curd is churn to separate the butter. Milk और दही, दही से मतलब दूध से दही बनता है और दही को हम चर्न करते हैं। चर्न मतलब उसको मथते हैं, मथते हैं और उससे हम अलग करते हैं बटर, मक्खन जो होता है उसको हम उससे अलग करते हैं। तो सेपरेट मतलब चर्न करने की विधि जो है उसके द्वारा हम लोग बटर को प्राप्त करते हैं। लर्न इन चैप्टर 3, जैसे कि चैप्टर 3 में हम लोग पढ़े हुए हैं, we gin cotton to separate its seeds from the fibre. हम लोग फाइबर का जो सीड होता है उसको कॉटन बॉल से उसको चुन चुन कर उसको अलग करते हैं, उसको भी सेपरेट करने की विधि हो गया। Perhaps you might have eaten salted dalia और पोहा। संभवतः आप लोगों ने जरूर खाया होगा, दलिया खाया होगा, नमकीन दलिया और पोहा। पोहा यहाँ लिखा हुआ है, ज़्यादातर लोग पोहा को नहीं जानते हैं, मैं भी नहीं जानता था। लेकिन पोहा क्या होता है, चूड़ा जिसको बोलते हैं, चूड़ा। तो चूड़ा को चूड़ा में कुछ मिलाकर खाया जाता है, उसको मिक्सचर बनाया जाता है। If you found that it had chillies in it, अगर आपको इसमें मिर्च मिलता है, क्या करते हैं? You may have carefully taken them out before eating, और इसको खाने से पहले हम मिर्ची को निकाल लेते हैं, क्योंकि मिर्ची काफ़ी तीखा होता है और ज़्यादातर बच्चों को तो पसंद नहीं है, कुछ बड़े लोग होते हैं तो उसको जो खाने वाले हैं वो खाते हैं। Suppose you are given basket containing mangoes and guava, अगर मान लीजिएगा आपको एक बड़ा सा टोकरी दे दिया और उसमें आम और अमरूद भरा हुआ है और आपको बोला गया कि इसमें से आम को और अमरूद को अलग अलग कर देना है, तो आप क्या करेंगे? सिंपली यहाँ पे अपने हाथों से आप चुन चुन कर आम को या अमरूद को एक दूसरे बर्तन में रख देंगे, दोनों अलग हो गया। इस तरह से आप अलग कर सकते हैं। सीम्स ईजी, ये आसान सा महसूस होता है और आसान है भी, लेकिन आप सोचिए, जैसा कि यहाँ पे बतलाया गया है मैंगो या गुआवा है, इसीलिए मतलब आम और अमरूद है बड़ा बड़ा होता है, इसीलिए आप आसानी से इसको अलग कर लेते हैं। इमेजिन मतलब सोचने के लिए यहाँ बोल रहा है कि अगर सैंड विथ साल्ट मतलब बालू और नमक को मिला दिया जाए और फिर आपको बोला जाए कि इसको अलग करना है, तो फिर क्या आप बालू और नमक को चुन के अलग कर सकते हैं? ये असंभव है, नहीं हो सकता है। हैंड हाथों से चुन कर उसको अलग नहीं किया जा सकता है। यहाँ पे पहले के दिमाग में कुछ बात आ रही है, जैसे but why would we need to separate substances like this at all. यहाँ पे पहली कह रही है कि आखिर इस तरह की चीज़ें हमें क्यों आवश्यकता पड़ेगी, क्यों पड़ती है कि हमें एक चीज़ से दूसरे चीज़ों को अलग करना पड़ता है। तो यहाँ पे एक्टिविटी करके दिखाया गया है क्यों कि हमें क्यों आवश्यकता पड़ता है। वन में दिखाया गया है, कॉलम इसमें बना हुआ है एक फाइव पॉइंट वन में, यहाँ पे नीचे एक कॉलम है, ये फाइव पॉइंट वन का कॉलम है। ये क्यों आवश्यकता पड़ता है इसमें बतलाया गया है। तो सबसे पहले हम इसको पढ़ लेते हैं। जैसे कि यहाँ पे दिया हुआ है एक कॉलम है, फ्यू प्रोसेसेस ऑफ सेपरेशन, कुछ प्रक्रिया दिया हुआ है अलग करने का। The purpose of separation and the way separated components are used in mention in column two and three respectively. कोई मिला हुआ चीज़ है, मिश्रण है और उसको उसमें से कुछ चीज़ें अलग करना है, तो क्यों उसको आवश्यकता पड़ता है ये दिखाया गया है। और जिसमें कि टू नंबर और थ्री नंबर कॉलम में उसका दिखाया गया है, लेकिन दोनों however the information given in column two and three is jumbled up, मतलब कॉलम टू और थ्री में वो सीरियल नंबर से नहीं है, कुछ इधर उधर हो गया। कैन यू मैच, मैच करने के लिए हम लोगों को बोला जा रहा है कि क्या आप मैच कर सकते हैं। यहाँ पे सबसे पहले इसको पढ़कर देखते हैं क्या दिया हुआ है। सेपरेशन प्रोसेस, सेपरेशन यहाँ पे जिसको किया जा रहा है वो बतलाया गया है। Purpose for which we do the separation, क्यों किया जा रहा है, क्या हो सकता है। What do we do with the separated components, और फिर हम उसको उसमें कौन सा पदार्थ मिलता है हमको सेपरेट करने के बाद। नंबर वन में सेपरेट स्टोन फ्रॉम राइस, चावल से स्टोन पत्थर के टुकड़े कंकड़ को हम अलग करते हैं, तो इससे क्या होता है, separated two different but useful, यहाँ पे नहीं है ये। To remove non useful component, यहाँ पे ये हो सकता है। To remove impurities और हार्मफुल कंपोनेंट, ये नहीं, ये होगा तो वन के साथ बी मैच करेगा। नॉन यूजफुल कंपोनेंट, जो यूजफुल नहीं, जो बेकार चीज़ें हैं उसको हम लोग अलग करते हैं यहाँ से। राइस से कंकड़, कंकड़ हमारे लिए यूजफुल नहीं है तो उसको अलग करते हैं। We throw away the solid component, तो कंकड़ जो है वो सॉलिड है, ठोस है, उसको हम लोग फेंक देते हैं। तो यहाँ क्या होगा, वन से बी और बी से फिर वन जाएगा, इस तरह से मिलेगा। Churning milk to obtain butter, हम लोग मिल्क को मथते हैं बटर को पाने के लिए, तो उसमें क्या होता है, two separate two different but useful component, यहाँ पे दो अलग अलग चीज़ें हमें प्राप्त होता है और दोनों ही चीज़ें यूजफुल है, तो यहाँ पे टू से ए चला जाएगा, ये इसके साथ मैच करेगा। और यहाँ पे क्या होगा, यहाँ पे हो जाएगा ए के साथ three. We use both the components, हम लोग यहाँ दोनों चीज़ों को यूज करते हैं। तो यहाँ पे सबसे पहले जो हमको मिलता है दही को मथते हैं तो वो हमको मिल जाता है छाछ, जिसको हम लोग यूज करते हैं, छाछ को भी यूज करते हैं और बटर को भी यूज करते हैं। We use both the components, दोनों कंपोनेंट्स को हम लोग यूज करते हैं। और लास्ट में हो गया सेपरेट टी लीव्स, चाय की पत्तियों को अलग करते हैं। तो इसमें क्या हो गया, टू रिमूव इम्प्योरिटीज और हार्मफुल कंपोनेंट, तो इसके साथ ये सी ही होगा। और विथ्रो अवे सॉलिड नहीं, यहाँ पे विथ्रो अवे द इम्प्योरिटीज मतलब अशुद्धियाँ जो होता है उसको हम लोग फेंक देते हैं। तो चाय की पत्ती जो निकलती है वही अशुद्धियाँ हैं और उसको हम लोग फेंकते हैं। तो सी से जाएगा टू में, यहाँ पे ये सीधा मिलेगा, उसके बाद ये जाएगा टू में। इस तरह से यहाँ पे क्यों आवश्यकता पड़ता है आप देख सकते हैं। अब यहाँ पे आगे दिया हुआ process with its purpose and the way separated components are used, तो किस प्रोसेस से हम इसको अलग करते हैं और हमें क्या आवश्यकता पड़ता है इसको अलग करने की। तो हम लोग यहाँ देख लिए, we see that before we use a substance we need to separate harmful और non useful substances that may be mix with. वैसे सब्सटेंस जिसको हम अपने लिए यूज करते हैं और उसमें कुछ ऐसी चीज़ें मिला हुआ होता है जो हमारे लिए यूजफुल नहीं होता है, हमारे लिए हानिकारक होता है, तो उसको हम लोग चुन कर उससे अलग कर देते हैं, सेपरेट कर देते हैं। तो इस प्रकार से हमें आवश्यकता पड़ता है। The substances to be separated may be particles of different size और मटेरियल्स। हो सकता है कि जो सब्सटेंस हम अलग करना चाहते हैं वो काफ़ी छोटा हो। This may be any three stage of matter, ये तीन तरह का अवस्था में हो सकता है, सॉलिड, लिक्विड और गैस, इस तरह से, इस तरह की स्थिति में हो सकता है। फिर भी हमें उस, उसको कैसे अलग करना है। So how do we separate substance mixed together it they have so many different properties. तो यहाँ पे इस तरह की प्रॉपर्टीज में अगर रहता है कोई भी पदार्थ तो हम उसको क्या उपाय लगाकर उसको अलग कर सकते हैं। तो यहाँ पे मेथड ऑफ सेपरेशन दिया हुआ है कि हम उसको अलग करने की कौन सा मेथड लगा सकते हैं, कौन सा विधि लगा सकते हैं। फर्स्ट में दिया हुआ है we will discuss some simple method of separation substances that are mix together. तो जो वस्तुएं, जो पदार्थ एक साथ मिला हुआ होता है तो उसको अलग करने के लिए हम सिंपल मतलब साधारण सा मेथड अपनाते हैं, जिसके बारे में यहाँ पे आगे दिया हुआ है। You may come across some of this methods being used in day to day activity. तो आइए हम लोग इसको जानते हैं, जो कि हम लोग रोजाना अपने जीवन में इसका उपयोग करते हैं। तो यहाँ पे सबसे फर्स्ट में दिया हुआ है हैंड पिकिंग। हैंड पिकिंग मतलब हस्तचयन, मतलब हाथों से चुनना। सीधे शब्दों में जानिए, हाथों से चुनना।
तो एक्टिविटी टू दिया हुआ है, bring a packet of food grain purchased from a shop to the classroom. एक पैकेट, फूड का पैकेट, भोजन का कुछ भी ग्रेन जो होता है, जैसे चावल हो गया, दाल हो गया, इस तरह का पैकेट मिलता है, आप उसको खरीद लीजिए और उसको क्लासरूम में ले आइए। खरीदने के बाद क्लासरूम में लाना। Now spread the grain on a sheet of paper, एक बड़े से पेपर पे उसको निकाल कर फैला दीजिए। Do you find only one kind of grain, क्या आप उसमें सिर्फ एक ही तरह के अनाज पाते हैं? Are there pieces of stone, husk, broken grain and particles of any other grain in it? हो सकता है कि उसमें आप ये सब पाते हैं। क्या आप उसमें पत्थर के टुकड़े हो गया, स्टोन मतलब कंकड़ हो गया, हस्क भूसा हो गया, ब्रोकन ग्रेन मतलब टूटे हुए अनाज हो गया, इस तरह की चीज़ें आप पाते हैं। Now remove with your hand the pieces of stone, husks and other grains from it. और अब जो है उसको जो ज़रूरत की चीज़ें नहीं हैं उसको आप अलग कर लीजिए, जैसे कि स्टोन हो गया, भूसा हो गया और दूसरे टूटे हुए अनाज के टुकड़े हो गए। This method of hand picking can be used for separating slightly larger size impurities like the pieces of dirt. तो इसको हैंड पिकिंग मतलब हस्तचयन विधि कहते हैं, जिसके द्वारा कुछ साइज के मतलब बड़े साइज के जो होते हैं पदार्थ जो होते हैं उसको हम चुन सकते हैं। तो छोटे साइज के जो होंगे उसको नहीं चुन सकते हैं, जैसे स्टोन हो गया, हस्क हो गया, और गेहूं या चावल से उसको चुनकर अलग कर सकते हैं। राइस और पल्सेस, चावल हो गया, दाल हो गया, इससे हम चुनकर अलग कर सकते हैं। ये बड़े मात्रा में, बड़ी मात्रा में नहीं होता है, इसीलिए हम उसको हाथों से चुनकर अलग कर लेते हैं। In such situation we find that hand picking in a convenient method of separating substances. इस तरह की स्थिति में हम हाथों से चुनकर आसानी से उन चीज़ों को साफ कर लेते हैं। यहाँ पे ये पिक्चर दिखाया गया है, जैसे ये व्यक्ति जो है चावल को चुन चुन कर उसके स्टोन्स जो है और भूसा वगैरह उसको निकाल रहा है। Hand picking stones from grains. Threshing, उसके बाद एक विधि आता है थ्रेसिंग बोला जाता है। तो इसका नाम जो है ये हिंदी नाम काफ़ी कठिन सा है, तो आप लोग इंग्लिश से जाने और ज़्यादा बेहतर रहेगा। You must have seen bundles of wheat और paddy stalks lying in field after. संभवतः बहुत सारे बच्चे देखे होंगे जो गांव में रहते हैं, वैसे बच्चे जो धान का पौधा होता है और गेहूं का पौधा होता है, तो उसमें धान और गेहूं लगा हुआ रहता है, उसका दाना लगा हुआ रहता है। तो उस पौधे से उसके दाना को कैसे अलग किया जाता है, तो उसको अलग करने की जो विधि होता है उसी को थ्रेसिंग बोला जाता है। स्टॉक्स, स्टॉक्स मतलब हो गया वो सूखा हुआ पौधा जिसको, अ, पुआल बोला जाता है, पुआल बोल सकते हैं। Dried in the sun before the grain is separated from them, वो पौधा सूख जाता है और फिर उससे उसको उस अनाज से अलग किया जाता है। तो बहुत सारा बंडल जो होता है आपका खेत में रखा हुआ रहता है और वहाँ से उठाकर किसान लोग ले आते हैं और लाने के बाद उसको कई दिनों तक सूखने के लिए छोड़ देते हैं, क्योंकि वो जब सूख जाएगा तो उसका दाना आसानी से निकल पाएगा। तो इसके लिए कई सारे विधि अपनाया जाता है। यहाँ पे दिया होगा green seeds in hundreds of bundles, मतलब बहुत सारा रहता है, लाइंग इन द फील्ड, खेतों में रखा हुआ रहता है। जब उसको लाते हैं वो One may pluck mango or guava from the tree. अगर पेड़ से आम और अमरूद तोड़ने के लिए कहा जाए तो आसानी से उसे तोड़ा जा सकता है, लेकिन अगर इतने सारे ग्रेन्स को उन पौधों से अलग करने के लिए कहा जाए तो एक ये एक मुश्किल काम हो सकता है। यहाँ पे दिया हुआ है the process that is use to separate grain from stalks. ऐसी प्रक्रिया जो स्टॉक से मतलब पुआल से उसके पौधे से अन्न को अलग किया जाता है तो उसको बोला जाता है threshing. This process the stalks are beaten to free the grain seeds. इस प्रोसेस के द्वारा पौधे से वो दाने अलग हो जाते हैं। समटाइम्स यहाँ पे ये देख रहे हैं ये थ्रेसिंग का प्रोसेस है, उसको पीट पीट कर अलग किया जाता है या फिर और दूसरा भी विधि है। यहाँ पे दिया होगा threshing is done with the help of blocks, मतलब या तो आप उसको पीट कर अलग कर सकते हैं, इसके अलावा नहीं तो ब्लॉक्स कई बार जो है बड़ी मात्रा में रहता है तो बैलों को उसमें घुमाया जाता है। जो बच्चे गांव में रहते होंगे वो देखे होंगे और कई बच्चे तो इस पर काम भी करते हैं, बैलों को गोल गोल घुमाया जाता है। Machines are also use to thresh large quantity of grains, और बड़ी मात्रा में अगर ग्रेन्स होता है तो उसको मशीन के द्वारा थ्रेसिंग किया जाता है। इसके बाद नेक्स्ट जो मेथड दिया हुआ है विनोइंग। विनोइंग ये मेथड है, आप देख रहे हैं ये लेडीज़ जो है यहाँ पे सूप में लेकर अन्न के दाने को यहाँ पे गिरा रही है और कुछ उड़कर हस्क जो होता है वो उड़कर आगे बढ़ जाता है हवा से और अन्न का दाना भारी होने के कारण यहीं पे गिर जाता है। इस तरह से इसको सेपरेट किया जाता है। एक्टिविटी थ्री में यहाँ पे दिया हुआ है make a mixture of dry sand with sawdust और पाउडर ड्राई लीव्स। एक ऐसा मिक्सचर बनाने के लिए कह रहा है जिसमें बालू हो, सॉडस्ट मतलब लकड़ी का जो चूरा होता है उसको, और या फिर पत्तियों का चूरा कर लीजिए, सूखे पत्ते जो होते हैं उसको पाउडर के रूप में चूर लीजिए और इसको मिला दीजिए। This mixture on a plate और a newspaper, look at this mixture carefully, can the two different components be made out easily. यहाँ पे बतला रहा है कि उस तरह का एक मिश्रण बना लीजिए जिसमें बालू हो और लकड़ी का बुरादा उसका चूरन हो, या फिर उसके जगह पे आप पत्तियों का चूरा मिला सकते हैं, सूखे पत्ते को चूर कर मिला लीजिए। उसके बाद उसको एक प्लेट में लेकर ऊपर से ऊपर से फिर आप धीरे धीरे कर, धीरे धीरे करके गिराइए नीचे, और गिराने के बाद आप क्या देखते हैं तो वहाँ पे आप देखेंगे कि बालू जो होता है वो सामने ही वहीं पे गिर जाता है और पत्तियों का जो चूरा होता है वो थोड़े दूर पे जाके गिरता है। इस तरह से होता है ये प्रोसेस जो होता है, इसी को बोला जाता है विनोइंग। यहाँ पे जैसे लिखा हुआ व्हाट हैपेंस, मतलब ऐसा करने से क्या देखते हैं, do both the component sand and sawdust और पाउडर लीव्स। सॉडस्ट मतलब लकड़ी का बुरादा या लीव्स पाउडर जो है पत्तियों का चूरा, दो में से एक ही मिलाना है। Fall at the same place, क्या एक ही जगह पे गिरते हैं? Is there a component that blow away, या फिर वो उसमें से कोई कंपोनेंट जो है वो दूर जाके गिरता है। Did the wind manage to separate the two components, क्या हवा दोनों पे एक ही तरह का काम करती है? This method of separation components of a mixture is called winnowing. इस विधि को जिससे सेपरेट किया जाता है, अनाज को अलग किया जाता है, उसको विनोइंग कहते हैं। Winnowing is used to separate heavier and lighter components of a mixture by wind और बाय ब्लोइंग एयर।
इस प्रक्रिया में, विनोइंग की प्रक्रिया में भारी या हल्के कंपोनेंट को हवा के द्वारा इस तरह से गिराते हुए उसको अलग किया जाता है, या तो नेचुरल हवा जो खुद चलती है उसके द्वारा, या फिर कई बार पंखे लगा के भी उसको विनोइंग को किया जाता है। This method is commonly used by farmers to separate lighter husk particles from heavier seeds of grain. इस विधि को अक्सर आप देखते होंगे किसान जो होते हैं अनाज को उसको भूसे से अलग करने के लिए इस विधि को अपनाते हैं। तो जो लोग गांव में रहे होंगे उन लोग जरूर देखे होंगे और अभी भी किया जाता है, अभी भी देखे होंगे। The husk particles are carried away by the wind. The seeds of grain get separated from a heap near the platform for winnowing. इस प्रक्रिया में हवा जब चलती है उसी समय किया जाता है। तो इसको अनाज जब गिराया जाता है तो भूसा जो होता है हवा की वजह से दूर जाके गिरता है और अनाज का दाना जो रहता है वो सामने ही गिर जाता है, जिससे वो सेपरेट हो जाता है, अलग हो जाता है। इसके बाद का मेथड दिया हुआ है सीविंग। सीविंग मतलब हो गया चलनी से चालना। यहाँ पे दिया हुआ है sometimes we may wish to prepare a dish with flour. कभी-कभी आटे से कोई ऐसा डिश बनाने की आवश्यकता पड़ जाता है या ऐसा मन होता है आदमी का। We need to remove impurities the bran that may be present in it. उस डिश को बनाने में आटे में जो ब्रान होता है, जो भूसा टाइप का होता है, उसमें उसको निकालना पड़ता है। अगर वो ना निकले तो फिर वो डिश तैयार नहीं होगा, ख़राब लगेगा। इसीलिए उसको आटे को प्योर किया जाता है। उस, उसमें जो ब्रान होता है, पतला ब्रान, ब्रान जो होता है वो भूसे का बहुत पतला हिस्सा होता है, उसको ब्रान बोला जाता है। तो उसको बनाने के लिए चलनी में हम लोग आटा को चालते हैं और उसमें जो ब्रान निकलता है उसको अलग किया जाता है। तो ऐसे आवश्यकता पड़ जाता है। Sieving allows the fine flour particles to pass through the holes of the sieve while the bigger impurities remain on the sieve. चालने के दौरान क्या होता है, आटा का जो छोटा पार्टिकल्स होता है, छोटा-छोटा कण जो होता है, वो चलनी का जो छेद होता है उससे पार हो जाता है, लेकिन इम्प्योरिटीज उसका जो ब्रान होता है वो बड़ा होता है, जिसकी वजह से वो पार नहीं हो पाता है और सेपरेट हो जाता है, अलग हो जाता है। In the flour mill impurities like husk and stone are removed from wheat before grinding it. आटे के मिल में इसी तरह की प्रक्रिया अपनाई जाती है। वहाँ पे बड़ा-बड़ा चलनी लिया जाता है और गेहूं को उसमें चाल कर साफ किया जाता है। उसमें बड़े-बड़े स्टोन होते हैं या डंटी होती है, तो उसको बड़े चलने में उसको चलने के दौरान वो छंट जाते हैं। उसके बाद उसकी पिसाई की जाती है। यहाँ पे इस पिक्चर में दिखाया गया है चलने के द्वारा जब हम आटे को चालते हैं तो आटा का जो छोटा पार्टिकल्स होता है वो नीचे चला जाता है, मतलब आटा चला जाता है और इसमें ब्रांच बच जाता है। You may have also notice similar sieves being used at construction site. आपने देखा होगा चलनी जिस तरह से हम लोग घर में यूज करते हैं उसी तरह का बड़ा चलनी जो होता है उसको कंस्ट्रक्शन साइट, मतलब जहाँ पे बिल्डिंग्स बनता है तो बालू चालने के लिए उपयोग किया जाता है।
ये देखिए यहाँ पे ये पिक्चर दिया गया है, इस तरह का चलनी रहता है और इसको उठा उठा के बड़ी मात्रा में यहाँ पे बालू रखा जाता है। तो जो पतला बालू होता है वो नीचे गिर जाता है और जो कंकड़ पत्थर होता है वो नीचे चला आता है, फिर इसको साफ कर लिया जाता है। इस तरह से उपयोग किया जाता है। To separate pebbles and stones from sands. Pebbles जो उसमें गोल गोल टाइप का पत्थर होता है वो छंट जाता है, बड़ा पत्थर जो होता है स्टोन वो निकल जाता है और पतला बालू जो होता है वो अलग हो जाता है। एक्टिविटी फोर दिया हुआ है, brings a sieve and a small quantities of flour from home. एक सीव लाना है चलनी और घर से थोड़ा सा आटा ले लेना है, क्लास में ले आना है इसको और sieve the flour to separate any impurities in it. और उसको फिर आटे को चालना है, देखना है कि उसमें क्या इम्प्योरिटीज़ निकलती है। Now make a fine powder of chalk pieces and mix it with the flour. अब क्या करना है कि चॉक क्लास में तो रहता ही है, उसका जो पाउडर होता है उसको अब आटे में मिला देना है। Can we separate the flour and the powdered chalk by sieving. अब क्या करना है, उसको सीव के द्वारा, चलनी के द्वारा उसको चाल कर चॉक पाउडर को अलग करना है। क्या चॉक पाउडर आटे से अलग होगा? Sieving is used when components of a mixture have different size. Sieving सिर्फ चालन की जो विधि है उसके द्वारा सिर्फ बड़े साइज का जो कंपोनेंट्स होता है उसको अलग कर सकता है। अगर सेम साइज का कंपोनेंट्स रहेगा तो उसको अलग नहीं कर सकता, फिर वो दोनों मिक्स हो जाएंगे। इसका मतलब यह है कि चॉक पाउडर और आटे का मिश्रण जो है वो सीविंग के द्वारा अलग नहीं किया जा सकता। आगे विधि बतलाया हुआ है सेडिमेंटेशन, डिकेंटेशन और फिल्ट्रेशन। ये तीनों प्रोसेस साथ चलता है, किस तरह से है ये थोड़ा हम लोग पढ़कर जानेंगे। Sometimes it may not be possible to separate components of a mixture by winnowing and hand picking. कई बार कंपोनेंट्स जो होते हैं, पदार्थ जो होते हैं, उसका मिश्रण को हम लोग विनोइंग के तरीके से या हैंड पिकिंग के द्वारा हम लोग उसको अलग नहीं कर सकते। एग्जाम्पल के लिए यहाँ दिया हुआ है, there may be lighter impurities like dust और सॉइल पार्टिकल इन राइस और पल्सेस। जैसे कि बहुत छोटा कोई पदार्थ इम्प्योरिटीज जो होता है डस्ट होता है, बहुत पतला सा बालू होगा या फिर मिट्टी होगा उसमें, तो उसको कई बार हम चून कर अलग नहीं कर सकते हैं, दाल या चावल में होगा तो। How are such impurities separate from rice और पल्सेस बिफोर कुकिंग। तो इस प्रकार के इम्प्योरिटीज़ को, गंदगियों को हम किस प्रकार से अपने चावल या दाल से अलग कर सकते हैं। राइस और pulses are usually washed before cooking. कि जनरली हम लोग जानते हैं कि चावल या दाल को बनाने से पहले, पकाने से पहले उसको धोया जाता है। When you add water to these the impurities like dust particles, जब हम चावल को धोने के लिए उसमें पानी डालते हैं तो इस तरह के जो इम्प्योरिटीज़ होते हैं, पतले पतले बालू जो होते हैं या मिट्टी जो होते हैं, तो वो क्या होता है कि वो नीचे चले जाते हैं, वहाँ पे जो बॉटम होता है उसमें जाके बैठ जाते हैं। The impurities go into water, वो पानी में मिल जाते हैं, सबसे पहली बात मिल जाते हैं।
Now what will sink to the bottom of the vessel, rice और डस्ट? चावल या डस्ट जो होता है वो बॉटम में कौन सा चला जाएगा? तो डस्ट पार्टिकल्स यहाँ पे इतने छोटे होते हैं कि वो पानी में घुल जाते हैं। Why have you seen that the vessel is tilt to pour out the dirty water? तो फिर इतने छोटे पार्टिकल्स का जो डस्ट होता है, आप उसको बर्तन को टेढ़ा कीजिए, उसको पानी जो है नीचे गिराइए, तो उस पानी के साथ जो होता है डस्ट पार्टिकल्स निकलते जाता है और हमको गंदा पानी निकलने के रूप में दिखाई देता है। When the heavier component in a mixture settled after water is added to it, the process is called sedimentation. Dust particles जो हेवियर होता है वो पानी में ऐड करने के बाद, पानी मिलाने के बाद वो नीचे बॉटम में बैठ जाता है। इस प्रक्रिया को सेडिमेंटेशन कहते हैं। When the water along with the dust, मतलब जब बैठ जाता है वो तो डस्ट पार्टिकल्स जो है नीचे में है, मतलब साथ में वो है पानी के साथ, इज रिमूव्ड, और उसको हम बैठने के बाद जो है धीरे से उसको निकालते हैं। ऊपर जो पानी साफ दिखाई देता है उसको हम धीरे से टेढ़ा करते हुए निकालते हैं। The process is called decantation. इस प्रक्रिया को हम डिकेंटेशन कहते हैं। जो सेडिमेंटेशन, जो गंदगी बैठा हुआ है, सेडिमेंट है, उसको बिना कुछ किए हिलाए डुलाए, मतलब हिलेगा लेकिन धीरे धीरे आप जो है उसको करके निकालना है पानी को। तो जैसे ही वो नीचे से वो रिमूव होने लगेगा, बाहर निकलने लगेगा, उसे रोक देना है। तो धीरे धीरे करके हम पानी को उसको जो निकालते हैं उसको डिकेंटेशन कहते हैं। Let's find a few other mixtures that can be separated through sedimentation and decantation. कुछ इस तरह का मिश्रण लेते हैं जिसको सेडिमेंटेशन और डिकेंटेशन के द्वारा उसको हम सेपरेट करते हैं। This is used for separating a mixture of two liquids that do not mix with each other. For examples, इसी तरह का कुछ और लिक्विड जो आपस में मिक्स नहीं होते हैं, जो घुलते नहीं हैं, तो उसको आप इस तरह से सेपरेट कर सकते हैं। जैसे कि यहाँ दिया हुआ है oil and water from this mixture can be separated by the process of, मतलब इस प्रक्रिया के द्वारा आप तेल और पानी जो आपस में मिक्स नहीं होते हैं उसको भी आप अलग कर सकते हैं। लेकिन सेम प्योरिटी जो पहले था वो चीज़ आपको नहीं मिलेगा, उसके लिए और दूसरा तरीका अपनाना होगा। If the mixture of such liquid is allowed to stand for some time, कुछ समय के लिए इसे पहले छोड़ दिया जाता है, जब ये अपने जगह पे बैठ जाएगा उसके बाद हम इसको अलग करेंगे। उसके, उसके जो परत होता है, लेयर जो जम जाता है, जैसे तेल अगर नीचे बैठ गया है तो धीरे से हम पानी को निकाल लेंगे, और अगर तेल ऊपर में है तो हम पहले तेल को निकाल लेंगे। The component that forms the top layer can then be separated by decantation. तो टॉप लेयर जो क्लियर होता है उसको हम निकाल लेते हैं। इस प्रक्रिया को डिकेंटेशन कहा जाता है। डिकेंटेशन प्रक्रिया के द्वारा ही इसको निकाला जाता है। Let's again consider a mixture of a solid. फिर से हम विचार करते हैं एक ऐसे मिश्रण के बारे में जिसमें सॉलिड और लिक्विड दोनों मिला हुआ।
After preparing tea what do you do to remove the tea leaves? चाय बनाने के बाद जो है आप किस प्रक्रिया के द्वारा उसके पत्तियों को अलग करते हैं? Usually we use strainer to remove tea leaves. सामान्य रूप से हम लोग स्टैनर मतलब चाय छन्नी का यूज करते हैं और उसके पत्तियों को अलग कर लेते हैं। Try decantation, it help a little but do you still get a few leaves in your tea. आप कोशिश कीजिए डिकेंटेशन का, जब चाय सेडिमेंट हो जाए मतलब चाय पत्तियां नीचे बैठ जाए तो आप धीरे से उसको चाय को निकाल लीजिए, उसको बोलते हैं डिकेंटेशन। अगर आप ऐसा करते हैं तो कुछ चाय पत्ती जो है आपके चाय में चला जाएगा। Now pour the tea through a, और या फिर आप एक स्टैनर यूज कर सकते हैं। Did all the leaf tea leaves remain in the strainer, तो क्या सभी चाय की पत्तियां जो है वो स्टैनर में रह जाते हैं? This process is called filtration. इस प्रक्रिया को फिल्ट्रेशन कहते हैं, छानना। Which method of separating tea leaves from prepared tea is better, decantation और फिल्ट्रेशन? तो कौन सा प्रक्रिया जो है डिकेंटेशन या फिल्ट्रेशन अच्छा होता है चाय की पत्तियों को निकालने के लिए? तो हम लोग तो जानते हैं फिल्ट्रेशन ही सबसे अच्छा होता है और हमेशा हम लोग इस विधि का ही प्रयोग करते हैं। Let's now consider the example of water that we use. अब हम लोग विचार करते हैं जो पानी को हम लोग उपयोग करते हैं पीने के लिए, खाना बनाने के लिए। Do all of us at all times get safe water to drink? क्या हम लोगों को हमेशा पीने का जो पानी है वो शुद्ध रूप से साफ पानी मिलता है? Sometimes water supplied through taps में भी मडी। कई बार जो वाटर सप्लाई होकर आता है पाइप के द्वारा वो मडी मतलब गंदा होता है, उसमें मिट्टी घुला हुआ आता है। The water collected from ponds और रिवर में आल्सो बी मडी। जिस तालाब या नदी से पानी को कलेक्ट किया जाता है हो सकता है कि वहाँ का पानी गंदा हो, इसीलिए हम लोगों को गंदा पानी मिल जाता है। स्पेशली आफ्टर रेन, जब बारिश होता है। बारिश में क्या होता है, बारिश का पानी तालाब या नदी में जब आता है तो मिट्टियों को घोलते हुए आता है, इसीलिए मडी वाटर हो जाता है। Let's see if we can use some method of separation to remove insoluble purities like soil from the water. तो आइए हम लोग कुछ इस तरह का मेथड अपनाते हैं जिससे कि सैंड जो होता है, सैंड या सॉइल जो होता है मिट्टी में मिला हुआ होता है, उसको रिमूव कर सकें। यहाँ पे एक्टिविटी 5 दिया हुआ है, collect some muddy water from a pond. नदी या तालाब से थोड़ा गंदे पानी को ले लीजिए। If it is not available mix some soil to water in a glass. अगर इस तरह का आपको ना मिले तो आप थोड़ा पानी ले लीजिए और उस पानी में एक गिलास पानी लेके आप उसमें थोड़ा मिट्टी मिला दीजिए, वो मडी वाटर बन गया। Let it stand for half an hour, और उसको फिर आधा या एक घंटा के लिए छोड़ दीजिए। Observe the water carefully and note your observation. अब ध्यानपूर्वक उस पानी को देखिए और पता कीजिए उसमें क्या हो रहा है। Does some soil settle at the bottom of water? क्या कुछ मिट्टी जो है उसके बॉटम में बैठ गया है? Why? What will you call this process? क्यों बैठ गया है और इस प्रक्रिया को आप क्या कहेंगे?
Now slightly tilt the glass without disturbing the water. अब जो है जो पानी, जो गंदगी वहाँ पे बैठा हुआ है पानी में, अब बहुत कम हिलाए हुए, मतलब डिस्टर्ब किए हुए, अब धीरे से उस पानी को निकालिए। Let the water from the top flow into another glass, किसी दूसरे ग्लास में निकाल लेते हैं। What will you call this process, इस प्रोसेस को क्या कहते हैं? तो ये सारा प्रोसेस जो हम लोग पढ़े अभी उसी प्रोसेस को बतला रहा है। सेडिमेंटेशन, जैसे कि वो जो मिट्टी बैठ गया उसको आधे घंटे के लिए छोड़ दिए तो उस प्रक्रिया को सेडिमेंटेशन कहते हैं। और जब मिट्टी बैठने के बाद पानी जो ऊपर वाला पानी जो है थोड़ा साफ हो गया, उसको हम धीरे से निकाल लेते हैं, उस प्रक्रिया को डिकेंटेशन कहते हैं। Is the water in the second glass still muddy और ब्राउन इन कलर? क्या जो पानी हम दूसरे ग्लास में निकाले हैं क्या अभी भी वो मडी है, ब्राउन कलर का है? Now filter it, अब जो है उसको छान लीजिए। चाहे छन्नी से छानते हैं तो कोई फर्क पड़ेगा नहीं, क्योंकि चाहे छन्नी का छेदा जो होता है वो काफ़ी बड़ा होता है। Did the tea strainer work? क्या चाय छन्नी जो होता है वो यहाँ पे काम करेगा? Let's try filtering the water through a pieces of cloth. अब जो है छानने के लिए क्या करते हैं, कपड़े के टुकड़े से छानते हैं। In a piece of cloth small holes, एक कपड़े में जो होता है उसका छिद्र छोटा-छोटा होता है। Pore remains in between two woven threads, दो धागे उसमें लगे जो रहते हैं उसके बीच में छेदा होता है और वो बहुत कम छेदा होता है। This pores in a cloth can be used as a filter. ये कपड़ा जो है हम लोग इसको फिल्टर के रूप में, छानने के रूप में यूज कर सकते हैं और किया भी जाता है। If the water is still muddy, impurities can be separated by a filter that has even. अगर अभी भी ये पानी गंदा दिख रहा है तो हम उपयोग करते हैं जिसका छेदा बहुत छोटा हो, इस तरह का। A filter paper is one such filter that has very fine pores in it. एक फिल्टर पेपर आता है, उसके द्वारा हम इसको, अ, फिल्टर करते हैं और उसका छेद जो होता है बहुत छोटा होता है, जैसे कि 5.9 में यहाँ पे दिखाया गया है filter paper. Shows the steps involve in using a filter paper. इसको फिल्टर पेपर के रूप में उपयोग किया जाता है। A filter paper folded in the form of a cone is fixed on to a funnel. एक किप की तरह इसको जो है हम बना लेते हैं, यहाँ पे इस तरह से बनाया गया है, मोड़ कर इसको किप की तरह बनाना है। The mixture is then poured on the filter paper, और जो पानी जो हमें, अ, मडी दिखाई दे रहा था उस पानी को उसमें डाल देना है। Solid particles in the mixture do not pass through it and remain on the filter. और जो सॉलिड पार्ट उसमें छोटे-छोटे कण हैं जो पता नहीं चल रहा है, तो वो जो है इस पोर्स को, इसमें जो पोर्स रहता है, छिद्र रहता है, उसको पास नहीं कर पाएंगे और पानी जो है क्लियरली साफ हो जाएगा। यहाँ पे आप देख रहे हैं ग्लास में जो पानी आया हुआ है और ये बिल्कुल प्योर दिख रहा है। Fruits and vegetables are usually filtered before drinking to separate the seeds and solid particles of pulp. फल या सब्जियों का जो जूस बनाया जाता है उसके दाने को अलग करने के लिए और उसको पल्प जो होता है उसको अलग करने के लिए सामान्य रूप से उसको फिल्टर किया जाता है।
The method of filtration is also used in the process of preparing cottage cheese in our homes. या फिर छानने की विधि जो है जब हम पनीर बनाते हैं उस समय अपनाया जाता है। You might have seen that for making paneer a few drops of lemon juice are added to milk as it boil. Paneer बनाने के लिए हम लोग दूध को उबालते हैं और उसमें कुछ नींबू के रस डाल देते हैं जिससे पनीर बन जाता है। उसके बाद उसमें जो पानी टाइप का बच जाता है तो उसको अलग करने के लिए हम लोग एक कपड़े में लेकर उसको छान लेते हैं और उसका जो सॉलिड प्राप्त होता है, पनीर जो रहता है, फिर उसको हम लोग उपयोग करते हैं। इसके आगे यहाँ पे दिया हुआ है इवापोरेशन। ये एक मेथड है इवापोरेशन, जिसको हिंदी में वाष्पन विधि कहा जाता है। एक्टिविटी सिक्स दिया हुआ है, add two spoon of salt to water in another beaker and stir it well. दो चम्मच नमक लेने के लिए कह रहा है और उसको पानी में मिलाइए, पानी में डालिए और उसको घोल दीजिए तो पूरी तरह मिक्स हो जाएगा उसमें। यहाँ पे जो विधि दिखाया गया है इस तरह से आप हीट करके वो पानी को आप भाप बना देते हैं, तो इस विधि को ही इवापोरेशन विधि कहा जाता है। फाइव पे है heating a beaker containing salt water. एक बीकर जो है उसको गर्म किया जाता है जिसमें कि नमक वाला पानी मिला हुआ होता है। See any change in the colour of water. जब आप नमक पानी में घोलते हैं तो क्या आप देखते हैं कि पानी का कलर कुछ चेंज हुआ है? Can you see any salt in the beaker after stirring. आप जब उसको हिलाते हैं, घोलते हैं, तब क्या आपको फिर उसमें नमक दिखाई पड़ता है? Heat the beaker containing the salt water, और फिर उस नमकीन पानी को आप गर्म कीजिए। Let the water boil away, what is left in the beaker. आप जब पानी को बॉयल करते हैं, वो भाप बनकर जब उड़ जाता है तो फिर आप क्या देखते हैं कि बीकर में क्या बच गया है। In this activity we use the process of evaporation. इस विधि को जिसको हम लोग अपनाएं, इस विधि को इवापोरेशन कहते हैं, to separate a mixture of water and salt. इस विधि के द्वारा ही पानी और नमक को अलग किया जाता है। The process of conversion of water into its vapour is called evaporation. पानी से भाप बनने की प्रक्रिया को इवापोरेशन कहा जाता है। The process of evaporation takes place continuously wherever water is present. जहाँ भी पानी उपस्थित है वहाँ पे इवापोरेशन का प्रोसेस हमेशा होता रहता है। Where do you think salt comes from? आप क्या समझते हैं कि नमक कहाँ से आता है? Sea water contains many salt mix it. समुद्र के पानी में नमक काफ़ी सारा मिला रहता है। One of this salt is the common salt, जो कि सामान्य नमक जो हम लोग उपयोग करते हैं वो भी मिला रहता है। When sea water is allowed to stand in shallow pits.
नमक बनाने के लिए क्या किया जाता है, समुद्र के बगल बगल में सेलो पिट, मतलब एक छोटा गड्ढा टाइप का बना दिया जाता है और उसमें पानी भर दिया जाता है। वो पानी कुछ समय, कुछ दिनों के बाद जो है अपने आप वो इवापोरेट हो जाता है, वेपर बन के उड़ जाता है और वहाँ पे नमक बच जाता है। तो नमक और उसमें बालू इम्प्योरिटीज़ मिला हुआ रहता है कई सारा, तो उस नमक को फिर जो कंपनी बनाता है वो उठा कर ले जाता है और फिर उसको प्यूरिफाई करके एक खाने वाला बढ़िया नमक बना देता है। इस तरह से नमक बनाया जाता है। यहाँ पे जैसे देख रहे हैं ये समुद्र है और इसके बगल बगल में इस तरह से गड्ढे बनाए जाते हैं और इन गड्ढों में समुद्र का पानी भर दिया जाता है। कुछ समय, कुछ दिनों बाद जो है ये इवापोरेट हो जाता है और यहाँ पे बच जाता है नमक, और नमक को फिर यहाँ पे इस तरह से इकट्ठा कर लिया गया। अब इस नमक को उठा कर ले जाया जाएगा और फिर इसको प्यूरिफाई किया जाएगा, फिर खाने के लायक ये नमक हो जाएगा। Use of more than one method of separation, पृथक्करण के लिए एक से ज़्यादा विधि को अपनाया जाता है। We have studied some method for separation of substances from their mixture. हम लोगों ने अध्ययन किया कि कई तरीके से पदार्थ को एक दूसरे पदार्थ को हम अलग कर सकते हैं, सेपरेट कर सकते हैं। Often one method is not sufficient to separate the different substances present in a mixture. अगर एक विधि से पूरी तरह से वो सेपरेट नहीं होता है तो फिर उसके बाद हम लोग दूसरा तरीका अपनाते हैं, दूसरे मेथड को अपनाते हैं। In such a situation we need to use more than one of these methods. ऐसे स्थिति में हम लोग एक से ज़्यादा मेथड को अपनाते हैं, जैसे कि यहाँ पे एक्टिविटी सेवन में दिया हुआ है, take a mixture of sand and salt, how will we separate these. अब यहाँ पे एक मिश्रण लेने के लिए कह रहा है जिसमें बालू है और नमक है। बालू नमक को मिला लीजिए आप। अब इसको आप कैसे अलग करते हैं? We already saw that hand picking would not be a practical method for separating these. हम इसको हैंड पिकिंग, हाथों से चुनने की विधि से सेपरेट नहीं कर सकते, तो फिर क्या करना पड़ेगा? Keep this mixture in a beaker and add some water to it. तो एक बीकर में इस मिश्रण को लेते हैं और इसमें कुछ पानी ऐड कर लेते हैं। Leave the beaker aside for some time. Do you see the sand settling down at the bottom. तो उस बीकर को कुछ देर के लिए किसी जगह में रख देते हैं, उसको छोड़ देते हैं। थोड़ी देर बाद हम देखते हैं कि उसके नीचे जो है बालू उसके बॉटम में बैठ गया है। The sand can be separated by decantation और फिल्टरिंग। उस बालू को या तो हम डिकेंटेशन के द्वारा उसको धीरे धीरे उस पानी को निकाल लेते हैं, उस तरह से निकाल सकते हैं, या फिर फिल्टरेशन, छानने की विधि के द्वारा हम उस बालू को निकाल सकते हैं। What does the decanted liquid contain. अब ये जो डिकेंटेशन के द्वारा जो पानी निकाला गया है उस वाटर में क्या है, क्या क्या चीज़ मिला हुआ है? तो उसमें मिला हुआ है पानी और नमक मिला हुआ है। Do you think this water contains the salt which was there in the mixture at the beginning. क्या आप समझ पा रहे हैं कि उस पानी में जो है साल्ट मिला हुआ है जिसको हम लोग मिक्स किए थे बालू के साथ, जो पानी में घुल गया। अब now we need to separate salt and water from the decanted liquid. अब हम लोग डिकेंटेड करने के बाद जो लिक्विड मिला हुआ है जिसमें पानी और नमक है उसको सेपरेट करना, उसको अलग करना है। Transfer this liquid to a kettle and close its lid.
Heat the kettle for some time. तो इस पानी को हम एक केटल मतलब केटली में, चाय बनाने वाली जो केतली होता है उसमें डाल देते हैं, उसके ढक्कन को बंद कर देते हैं और उस केतली को आग पे गर्म करते हैं, जैसे कि यहाँ पे दिखाया गया। बस यही विधि अपनाना है। इवापोरेशन एंड कंडेंसेशन, ये दोनों मेथड जो है यहाँ पे काम कर रहा है। Notice steam coming out from the spout of the kettle. अब यहाँ पे आप देख रहे होंगे जो पानी अब गर्म हो रहा है तो केटल का जो है टोंटी है उसके द्वारा भाप निकल रहा होगा। Take a metal plate with some ice on it. एक मेटल प्लेट लीजिए और उसके ऊपर में कुछ बर्फ़ के टुकड़े आप रख दीजिए और उसके टोटी के पास उस प्लेट को पकड़ के रखिए जहाँ से भाप निकल रहा है, और ठीक उसके नीचे जो है एक ग्लास लगा दीजिए और जैसे जैसे वो भाप निकलेगा और भाप निकलने के बाद उस ठंडे प्लेट से जब टकराएगा तो फिर वो पानी में परिवर्तित हो जाएगा और जैसे ही वाटर में परिवर्तित होता है वो टपकने लगेगा वहाँ से, और वहाँ पे आप नीचे में जो ग्लास रखेंगे या बीकर रखेंगे तो उसमें टपक टपक के पानी फिर वो जमा हो जाएगा। यही चीज़ यहाँ पे लिखा हुआ है, when the steam comes in contact with the metal plate cooled with ice. जैसे वो भाप ठंडे प्लेट से टकराएगा it condenses and forms liquid water. ये कंडेंसेंस होगा, संघनन होगा, कंडेंसेंस का हिंदी में बोलते हैं संघनन। वो ठंडा हो जाएगा और फिर वो पानी के रूप में परिवर्तित हो जाएगा। Water drops that you observe falling from the plate, और उस प्लेट से पानी बूंद बूंद करके टपकने लगेगा। Were due to condensation of steam. Steam जब ठंडा होता है, कंडेंसेंस होता है, तो वह पानी बन जाता है। The process of condensation of water vapour into its liquid form is called condensation. तो जिस प्रक्रिया के द्वारा वाटर वेपर बदलकर पानी के रूप में बन जाता है तो उस प्रक्रिया को कंडेंसेशन कहते हैं, संघनन कहते हैं। Did you ever see water drops condensed under a plate that has been used to cover a vessel containing milk that has just been boiled? जब दूध को गर्म करके रखा जाता है तो आपने देखा होगा जैसे उसके ढक्कन को आप उठाएंगे तो आप देखेंगे कि उसके ऊपर में बूंद बूंद जमा हुआ पानी रहता है, तो वही कंडेंसेंस होके वो पानी वहाँ पे जम जाता है। After all the water has evaporates what is left behind in the kettle. जब पूरा पानी केटली से वाष्प बन के निकल जाएगा तो फिर आप क्या देखेंगे, उसमें क्या बच जाएगा, तो आप देखेंगे कि वहाँ पे नमक बचेगा। We have thus separated salt. इस प्रकार से हम साल्ट को उस पानी से अलग कर सकते हैं। Sand and water using process of decantation, filtration, evaporation and condensation. तो इस तरह से हम उस मिश्रण को, पानी, नमक और बालू का जो मिश्रण था, इस तरह से हम उसको अलग करने के लिए इतने सारे विधि का उपयोग करना होगा, जिसमें डिकेंटेशन हो गया, फिल्ट्रेशन हो गया, इवापोरेशन एंड कंडेंसेशन। इस तरह से कई सारे विधि को अपनाकर हम उस मिश्रण को अलग कर सकते हैं। Paheli faced a problem while recovering salt mixed with sand.
अब पहली को एक प्रॉब्लम यहाँ पे आया हुआ है कि उसने जितना नमक मिलाया था उस मिश्रण में उतना नमक उसको नहीं मिला। तो क्यों नहीं मिला, ये यहाँ पे क्या मिस्टेक हुआ या फिर वो नमक कहाँ गया। She then try two method suggested in activity 7। अब एक्टिविटी 7 से पता चलेगा कि वो नमक कहाँ गया। टू रिकवर द साल्ट, उसके द्वारा पता चलेगा और उसको साल्ट को रिकवर करना है। She found however that she could recover only a small part of the salt that she had taken. मतलब जितना उसने दिया था उसका एक छोटा पार्ट उसको नमक मिला, उतना नमक नहीं मिल पाया। What could have gone wrong, कहाँ पे गलती हुआ, कहाँ मिस्टेक हुआ। Can water dissolve any amount of, क्या पानी किसी सब्सटेंस के किसी भी मात्रा को घोल सकती है? In chapter 4 we found that many substances dissolve in water and form a solution. हम लोग चैप्टर 4 में पढ़ चुके हैं कि पानी जो होता है उसमें कई तरह की सब्सटेंसेस, कई तरह की वस्तुएं घुल जाती है और हमें सॉल्यूशन प्राप्त होता है, विलयन प्राप्त होता है। We say that this substances are soluble in water. उन चीज़ों को जो पानी में घुल जाता है उसको सोल्यूबल सब्सटेंस कहते हैं। What will happens if we go on adding more and more of this substances to a mixed quantity of water? क्या होगा जब हम किसी घुलने वाली चीज़ को पानी में ऐड करते जा रहे हैं, मिलाते जा रहे हैं, मिलाते जा रहे हैं, तो ऐसी स्थिति में क्या होगा, वो घुलेगा या नहीं घुलेगा। एक्टिविटी 8 हम लोग यहाँ पे देखते हैं। You will need a beaker और a small pan, a spoon, salt and water. तो यहाँ पे जैसा बतला रहा है कि आपको ज़रूरत पड़ेगा एक बीकर का या फिर स्मॉल पैन, तो आप बीकर ही रखते हैं। एक बीकर है और एक चम्मच है, साल्ट है और पानी है, नमक है, पानी है। Pour half a cup of water in the beaker, beaker में आधा कप पानी डालते हैं। Add 1 teaspoonful of salt and stir it well. एक चम्मच, एक बड़े चम्मच जो है नमक उसमें पानी में ऐड करते हैं और फिर उसको घोलते हैं। Until the salt dissolve completely, जब तक वो नमक पूरी तरह से घुल नहीं जाता। Again add a teaspoonful, और फिर से एक चम्मच वहाँ पे नमक मिलाते हैं और फिर से घोलते हैं। गो ऑन एडिंग साल्ट, और इस तरह से साल्ट मिलाते जाते हैं और उसको घोलते जाते हैं। After adding a few spoon of salt, कुछ चम्मच नमक मिलाने के बाद do you find that some salt remains undissolved and settles at the bottom of the beaker. अब कुछ चम्मच, 4 चम्मच, 5 चम्मच, 6 चम्मच, इस तरह से मिलाने के बाद जो है कुछ वहाँ पे उस घोल में आप देखेंगे कि कुछ नमक का जो पार्टिकल्स है वो घुल नहीं रहा, वो बना हुआ है जैसे के तैसे। This means that no more salt can be dissolve in the amount of water. अब इस मात्रा के पानी में, जितना मात्रा में पानी है उसमें और नमक नहीं घुल सकता। The solution is now said to the, अब इस सॉल्यूशन को, इस विलयन को हम कह सकते हैं सेचुरेटेड विलयन है। ये सेचुरेटेड मतलब संतृप्त विलयन है। अब इसमें और नमक घोला नहीं जा सकता।
Here is a hint as to what might have gone wrong when Paheli tried to recover large quantity of salt mixed with sands. यहाँ पे एक हिंट मिल सकता है, एक संकेत मिल सकता है कि पहेली ने जो नमक मिलाया था वो कहाँ पे उसका नमक रह गया, जो कि उसको रिकवर नहीं हो पाया। तो यहाँ पे वो नमक जो है बालू में मिला हुआ रह गया और उसको उतनी मात्रा में नमक नहीं मिल पाया। Perhaps the quantity of salt was much more than that required to form a saturated solution. हो सकता है कि वो जितना नमक ली थी और जितना पानी ली थी तो उस मात्रा में वो कुछ सॉल्यूशन जो है वो संतृप्त हो गया, मतलब सेचुरेटेड हो गया, वो घुला नहीं पानी में, जिसकी वजह से वो बालू में मिक्स होकर रह गया। तो जो पानी में घुला वो पानी के साथ आ गया और जो घुला वही वह नमक जो है उसको प्राप्त हुआ। तो कम नमक घुला होगा इसलिए कम नमक उसको प्राप्त हुआ। Would have remain mix with the sand the could not be recovered. जो बालू के साथ मिक्स होकर रह गया वो उसको रिकवर नहीं हो पाया। She could solve her problem by using a larger quantity of water. इस प्रॉब्लम को वो सॉल्व कर सकती थी कैसे, उसमें ज़्यादा पानी मिला के। अगर ज़्यादा पानी मिलाती तो वो जो है संतृप्त विलयन नहीं बनता और उसको उतना नमक प्राप्त हो जाता। Suppose not have sufficient quantity of water to dissolve all the salt in the mixture. जैसा कि यहाँ पे बतला रहा है कि मान लीजिए कि उसके पास जितना नमक था उसके अनुसार उसके पास पानी नहीं था मिलाने के लिए, तो उतना ही पानी में, जितना उसके पास पानी उतने ही पानी में सेचुरेटेड विलयन बनने से पहले ही वो ज़्यादा, उसमें ज़्यादा नमक घोल सकती है या नहीं घोल सकती है। Let us try and help Paheli out. तो इस प्रक्रिया के लिए हम लोग पहेली की मदद करते हैं। कैसे, मतलब उसी पानी में, उतने ही मात्रा के पानी में हम ज़्यादा से ज़्यादा नमक को घोल सकते हैं। उसके लिए यहाँ पे एक्टिविटी 9 दिया हुआ है, इसमें कुछ इस तरह का प्रक्रिया करके बतलाया गया है। तो यहाँ पे जैसे बतला रहा है कि take some water in a beaker and mix salt in it until it can not dissolve any more salt. मतलब एक बीकर लेना है, उसमें थोड़ा सा पानी लेना है और तब तक उसमें नमक का घोल घोलते रहना है जब तक कि वो सेचुरेटेड ना हो जाए। This will give you saturated solution of salt in water. जब तक उसमें नमक ना घुलने लगे, वैसी स्थिति आ जाए तो उसको बोलते हैं सेचुरेटेड सॉल्यूशन। तो सेचुरेटेड सॉल्यूशन बना लेना है। Now add a some quantity of salt to this saturated solution and heat it. अब इसमें और थोड़ा सा नमक मिला देना है। सेचुरेटेड तो हो गया, वो घुलने वाला नहीं है। अब क्या करना है, इस सॉल्यूशन को गर्म करना। What do you find, अब आप क्या पाते हैं। What happen to the undissolved salt in the bottom of the beaker. Beaker के पेंदे में जो, जो घुला हुआ नहीं है उस नमक का क्या होता है। Does it dissolve, क्या वह घुल जाता है। Now if yes, can some more salt be dissolve in this solution by heating it.
अब क्या करना है, वो जो घुल गया है नमक, तो उस सॉल्यूशन में आप थोड़ा सा और नमक मिलाइए और फिर उसको घोल लीजिए। क्या हुआ, घुल गया। इससे हमें पता चलता है कि अगर पानी को गर्म किया जाए, हीट किया जाए, तो उसमें घोलने की जो शक्ति होता है और बढ़ जाता है, वो ज़्यादा सब्सटेंस को घोल सकता है। Let's this hot solution cool. अब ये गर्म जो सॉल्यूशन है उसको ठंडा होने देते हैं। Does the salt appear to settle at the bottom of the beaker again. और जैसे ही वो सॉल्यूशन ठंडा हो जाता है, फिर से हमें नमक की जो मात्रा है फिर से उसके बॉटम पे दिखाई देने लगता है। मतलब ठंडा होने पर साल्ट जो घुला हुआ नहीं है वो हमें फिर से दिखाई देने लगता है। The activity suggest that larger quantity of salt can be dissolve in water on heating. अगर हम नमक की ज़्यादा मात्रा को घोलना चाहते हैं तो हम अपने उस पानी को जो है गर्म करना होगा। गर्म पानी में हम ज़्यादा मात्रा को घोल सकते हैं। Does water dissolve equal amounts of different soluble substance? Let's find out. क्या घुलनशील पदार्थ जो होता है वो एक ही मात्रा में या डिफरेंट डिफरेंट मात्रा में घुल सकता है? तो आइए हम लोग इसको खोजते हैं। तो एक्टिविटी 10 है, ये लास्ट एक्टिविटी है। Take two glasses and pour half a cup of water in each of them. दो ग्लास लेते हैं और उसमें दोनों में आधा आधा कप पानी डाल देते हैं। Add a teaspoon of salt to one glass and stir till the salt dissolve. और उसमें एक बड़ा चम्मच नमक डालते हैं, किसी एक में डालते हैं और फिर इसको घोलते हैं, तब तक घोलते हैं जब तक कि वो घुल नहीं जाता। गो ऑन एडिंग साल्ट, फिर जो है और नमक डालते हैं। One teaspoon at a time till the solution saturated. इसी तरह से एक एक चम्मच करके डालते जाते हैं जब तक कि वो सॉल्यूशन सेचुरेटेड नहीं हो जाता। जब घुलना बंद हो जाएगा तो फिर रोक देते हैं। Record the number of spoons of salt that dissolve in the water. और कितना चम्मच हम नमक डालते हैं उसको लिख कर रख लेते हैं। जैसे कि यहाँ टेबल दिया गया है, एक टेबल यहाँ पे 5.2 है। Now we repeat the same activity with sugar. नमक का कितना चम्मच नमक डालने पर, मतलब उसका जो सॉल्यूशन बना रहे हैं, कितना चम्मच नमक डालें कि वो विलयन जो है संतृप्त हो जाए, मतलब सेचुरेटेड हो जाए। तो उसी तरह से शुगर के साथ करते हैं। इसी तरह से और भी यहाँ खाली है, कोई दूसरा चीज़ और भी तीसरा चीज़ हम अपना सकते हैं। तो शुगर के साथ वही करने के लिए कह रहा है, repeat this with some other substances that are soluble in water. कुछ ऐसी चीज़ें जो पानी में घुल जाए उस तरह की चीज़ भी ले लेते हैं। What do you notice from table 5.2। तो यहाँ पे हम देखते हैं टेबल में जब ये भर जाएगा तो यहाँ पे हम देखते हैं, नोटिस करते हैं, do you find that water dissolves different substances in different amounts. क्या आप पाते हैं कि अलग-अलग चीज़ें पानी में अलग-अलग मात्रा में घोला जाता है? तो अलग-अलग चीज़ें जो है और उसका मात्रा कम या ज़्यादा हो सकता है। अगर 5 चम्मच नमक सेचुरेटेड होने में लगता है तो चीनी हो सकता है कि 4 चम्मच में हो जाए या 6 चम्मच लगे, इस तरह से डिफरेंट अमाउंट हो सकता है।
We have discussed a few method of separating substances. यहाँ पे हम लोगों ने पदार्थों को अलग करने के लिए कुछ मेथड की चर्चा किए हैं। Some of the methods of separation presented in this chapter are also used in a science laboratory. इस चैप्टर में जो मेथड बतलाए गए हैं उसमें से कुछ मेथड साइंस के लेबोरेटरी में भी अपनाया जाता है सेपरेट करने के लिए। We also learn that a solution is prepared by dissolving a substance in a liquid. हम लोगों ने यह भी सीखा कि किसी वस्तु को जब पानी में घोला जाता है, लिक्विड में घोला जाता है, तो उसको सॉल्यूशन कहते हैं, सॉल्यूशन तैयार होता है। A solution is said to be saturated if it can not dissolve more of the substance in it. जब एक सॉल्यूशन में उसी सब्सटेंस को और नहीं घोला जा सकता तो वैसे सॉल्यूशन को सैचुरेटेड सॉल्यूशन कहते हैं, संतृप्त विलयन कहते हैं। तो यहाँ पे ये चैप्टर समाप्त हो गया है और यहाँ पे दिया हुआ है, सबसे पहले कीवर्ड्स दिया हुआ है जो कि हर चैप्टर में दिया रहता है। और इस चैप्टर में हम लोगों ने कितनी सारी चीज़ें पढ़ा इसके बारे में ये समरी यहाँ पे दिया हुआ है, संक्षिप्त में हम इस चैप्टर को जान सकते हैं। और ये है इसका एक्सरसाइज जिसका क्वेश्चन दिया हुआ है और यहाँ पे फिल इन द ब्लैंक्स दिया हुआ है, 9 नंबर में ट्रू फॉल्स दिया हुआ है। इसके अलावा और नीचे में दिया हुआ है प्रोजेक्ट बनाने के लिए प्रोजेक्ट एक्टिविटी। तो आइए मैं आप लोगों को जो मुख्य क्वेश्चन है इसका उसका आंसर बना के दे देता हूँ। ये चैप्टर 5 का क्वेश्चन आंसर। सबसे पहले कीवर्ड्स दिया हुआ है, churning. Churning is the process of separating the butter from the milk. Condensation, the process of conversion of water vapour into liquid is called condensation. Decantation, the pouring out of a liquid slowly without disturbing the sediments is called condensation. Evaporation, the process of conversion of water into water vapour is called evaporation. इसके आगे दिया हुआ है filtration, the process of removing insoluble solids from a liquid with a strainer is called filtration. Hand picking, the process used to separate large particles from a mixture by hand is called hand picking. Saturated solution, a solution that cannot dissolve any more quantity of solute is called a saturated solution. Sedimentation, sedimentation is a process of settles down of a heavier particles in a liquid. Sieving, the process of separating fine particles from the larger particles with a sieve is called sieving. Solution, a solute dissolves in a liquid is called a solution. Threshing, the process that is used to separate grain from stalks is called threshing. Winnowing, the method is used to separate heavier and lighter components of a mixture by wind is called winnowing. Question number 1. Why do we need to separate different components of a mixture? Give two examples. Before using a substance, we need to separate harmful or non-useful substances that mixed with it. Sometimes we need two different useful components. For example, separate stones from rice, churning milk to obtain butter, etc.
Question number 2, what is winnowing? Where is it used? Winnowing is the method of separating components of a mixture containing heavier and lighter components by wind or by blowing air. It is used to separate husk particles from seeds of grain. Question number 3, how will you separate husk or dirt particles from a given sample of pulses before cooking? We can separate by hand picking. What is sieving? Where is it used? Sieving is the process of filtering components of a mixture of different size. Sieving is used in flour mills to separate broken particles of grains from flour. It is also used to construction sites to separate pebbles and stones. Question number 5, how will you separate sand and water from their mixture? To separate sand and water from their mixture, we follow the following steps. Leave mixture to stand undisturbed for some time in a container. Sand settle at the bottom of the container. It is called sedimentation. Gently pour the water in another container called decantation. We may also use filter paper to remove fine particles of sand called filtration. इसके द्वारा हम अलग कर सकते हैं। Question number 6, it is possible to separate sugar mix with wheat flour. If yes, how will you do it? तो इसका आंसर होगा yes, through sieving we can separate sugar mixed with wheat flour. Sugar का जो दाना होता है थोड़ा बड़ा बड़ा होता है, वो छन्नी में रह जाएगा और आटा जो होता है वो फाइन पार्टिकल्स होता है, वो उसके छेद से निकल जाएगा। How would you obtain clear water from a sample of muddy water? Following steps are required to obtain clear water from muddy water. Allow muddy water to stand undisturbed in a container. After some time, mud settles at the bottom of the container. Upper layer is clear water. Pour the clear water gently in another container. To remove fine impurities, we can filter this water again with the help of filter paper. Question number 8 में यहाँ पे भरने के लिए कहा गया है, तो इसका यहाँ पे क्वेश्चन के साथ आंसर दिया हुआ है, जो ब्लैक कलर का लिखा हुआ है वो आंसर है। यहाँ पे थ्रेसिंग हो गया, चर्निंग, इवापोरेशन और लास्ट में सेडिमेंटेशन एंड डिकेंटेशन, ये हो गया। उसके बाद क्वेश्चन नंबर 9 जिसमें ट्रू फॉल्स लगाने के लिए कहा गया है, तो यहाँ पे सारे के सारे फॉल्स ही दिए हुए हैं। क्वेश्चन नंबर 10 एक लंबा सा क्वेश्चन है और इसका आंसर यहाँ पे दिया हुआ है, we should add sugar before adding ice. Sugar dissolves in warm water more quickly than in cold water. We can dissolve more sugar before mixing ice in water. पानी में चीनी घोलने के लिए उसमें बोल रहा है कि अगर हम आइस डाल देते हैं तो क्या घुलेगा, तो आइस डाल देने से पानी ठंडा हो जाएगा और ठंडे पानी में घुलने की शक्ति जो होता है कम हो जाता है, इसीलिए आइस डालने से पहले ही आप चीनी को पानी में घोल लें। तो यहाँ पे इस तरह का बतला रहा है। यहाँ पे आप चैप्टर पूरी तरह समाप्त हो गया है। अगर आप लोगों को हमारे वीडियो से मदद मिलता है तो आप हमारे इस वीडियो को एक लाइक जरूर कीजिए और इसी तरह का और वीडियो हमारे चैनल में आते रहेंगे, तो आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके रखिए और अपने दोस्तों के साथ शेयर कीजिए। इसके अगले चैप्टर को पढ़ने के लिए हम लोग नेक्स्ट वीडियो में चलेंगे, तो आइए हम लोग नेक्स्ट वीडियो में चलते हैं।